भाईयों और बेनों प्रधान मंत्री आपसे कहते हैं कि उन्होंने किसानों को पैसा दिया साड़े तीन रुपए साड़े तीन रुपए उन्होंने किसानों को दिये वहाँ ताली बजी ठीक है? सिंपल सी बात है आपको गुम्रा किया जा रहा है आपको साड़े तीन रुपए दिये जाते है और प्राइवेट हवाई जहाज़ वालों को लाखों करोड रुपए दिये जाते है हम अब आपको नियाई देने जा रहे हैं नंबर याद रखिए 20 प्रतिशत सबसे गरीब परिवारों को 72,000 रुपए साल का धन्यवाद अब कोई सवाल हो? I will not be able to take, no no, you can't, one sec, एक बात बच गई, एक बात बच गई, पाँच करोड, पाँच करोड फैमिलीज, 25 करोड लोगों को direct scheme का फाइदा मिलेगा You cannot, see, you cannot continue to question like this, you have to wait I will explain it, देखिए, minimum income line 12,000 रुपए की है, जो minimum income line और minimum उनकी जो income है उसका जो फरक होगा वो सरकार देगी तो मान लो आपकी अगर income 6,000 की है, तो जो 12,000 से आपका कम है income, उसको टॉप आप करेगी आप, आप लोग हैरान लग रहे हो आज, शौक लग रहे हो, है न, थोड़ा ये क्या हुआ, ये कैसे हुआ, बाई और बेहनों मैं आपको बता रहा हूँ, याद रखिए, हर रोज आपसे चोरी की जा रही है, आपका पैसा लिया जा रहा है, हर रोज आपका पैसा लिया ज क्या है कि डीटेल्स डीटेल्स हमने पूरा इसको हम चार-पांच महीने से स्टडी कर रहे हैं कि दुनिया के बहतर एकॉनमिस से हमने डीटेल्ड में अनलेसिस की है यह फिस्कली प्रूडंट स्कीम होगा इसको हम फेजिज में करेंगे डीटेल्स आप समझना चाहते है तो चितामबरम जी और जो हमारी हमारी टीम इस पे काम करें वो आपको खुशी से दीटेल्स दे देगे जैनिंदर आपको मनरेगा कमिट करके दिया था हमने करके दिखा दिखा दिया अब हम आपको नयाय कमिट कर रहे हैं हम गरीबी को हिंदुस्तान से मिटा देंगे आपने ठीक नहीं सुना नहीं परिवार में व्यक्ति में बहुत फार्क होता है परिवार में पांच व्यक्ति होते हैं नई नई वो काम कर रहे हैं देखिए हिंदुस्तान में सब लोग काम कर रहे हैं हमारा सिर्फ कहना है कि आप काम कर रहे हो अगर आपकी आमदनी 12,000 रुपए से कम है तो हम आपकी आमदनी को 12,000 तक पहुचा देंगे कोई काम बन नहीं करेगा जब वो व्यक्ति कमफर्टबली निकल जाएगा 12,000 से फिर वो स्कीम उसको पैस तो इट विल स्टॉप उन इट्स ओन बट हमारी हमारी फिलोसिफी है कि अगर आप हिंदुस्तान में आज एक मिनिममम इंकम से कम आपकी आमदनी है तो फिर आप गरीबी से निकल ही नहीं सकते हो तो हम identify करना चाहते हैं इस देश में सबसे गरीब लोग कौन है और एक बार हम उनको गरीबी से निकालना चाहते हैं खतम करना चाहते हैं तो यह एक प्रकार से मनरेगा first phase था operation का मनरेगा में 14 करोर लोगों को हमने गरीबी से निकाला अब यह second and final operation है अब इस second phase में हम 25 करोर लोगों को गरीबी से निकाल देंगे खतम कर देंगे अधिती फ्रूम दे ट्रिविए एक्स्ट्रीमली पावरफुल